जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHIVA online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए जनरल नॉलेज के और जनरल साइंस के मिक्स क्वेश्चंस लेकर आए हैं। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही इंटरेस्टेड है और आपके काम की वीडियो है। अगर आप आर्मी की तैयारी कर रहे हैं या फिर आपकी स्क्रीन पर जो फोर्सेस के नाम लिखे हुए हैं आप इनमें से किसी एक की भी तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो क्वेश्चन नंबर वन है, यूरोप का मरीज किसे कहते हैं? यूरोप का मरीज किसे कहते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके लिए। तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है दोस्तों आपका ऑप्शन ए तुर्की। तुर्की के लिए दोस्तों यूरोप का मरीज कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर दो है, भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो क्वेश्चन नंबर दो के ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं। तो यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी सारनाथ। जी हाँ दोस्तों, भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था सारनाथ में। क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन किसे कहा जाता है? क्वेश्चन को एक बार फिर से पढ़ लीजिए, भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन किसे कहा जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। पिछली वीडियो जो मैंने आपके लिए आर्मी के ओरिजिनल पेपर की कराई थी, जो कि पैरा रेजिमेंट सेंटर में दोस्तों रिलेशन भर्ती में 2019 में ये क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। तो वो वीडियो मैंने दोस्तों कल ही अपलोड की है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है जिसमें मैंने आर्मी का रिलेशन भर्ती का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर का आपको हल करके बताया था, तो आप उस वीडियो के लिए हमारे प्लेलिस्ट में जाकर चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है आपका ऑप्शन डी दादा भाई नौरोजी। तो यहाँ पर दोस्तों दादा भाई नौरोजी को जिन्होंने टिक लगाया है, बिल्कुल सही आंसर है आपका। क्वेश्चन नंबर फोर से पहले दोस्तों मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आपने अभी तक अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन बी ठोस। ध्वनि का जो वेग है वो सर्वाधिक किसमें होता है? ठोस में होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव है दोस्तों हमारा, दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है? अब यहाँ पर दोस्तों आपको क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। मैं आपके लिए हमेशा बोलता हूँ कि सबसे पहले आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, फिर समझिए कि ये क्या पूछ रहा है, उसके बाद ही उसका आंसर दीजिए, वरना आप क्वेश्चन को अगर ठीक से नहीं पढ़ेंगे तो आप क्वेश्चन को गलत कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये दोस्तों क्वेश्चन में पूछा जा रहा है आपसे कि दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई कौन सी है। यहाँ पर सबसे बड़ी इकाई की बात हो रही है, इकाई की नहीं, ठीक है।
तो दोस्तों वैसे तो दूरी के लिए प्रकाश वर्ष से भी मापा जाता है, लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी इकाई की माप हो रही है, बात हो रही है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर है आपका option A parsec. Question number six की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि ये जो वीडियो है ये स्पेशल दोस्तों आर्मी जीडी के एग्जाम के लिए बनाई गई है और उसके साथ साथ दोस्तों आपके जो कांस्टेबल या फिर हेड कांस्टेबल लेवल के जो एग्जाम्स हैं जो कि एसएससी जीडी के अंतर्गत होते हैं, उन एग्जाम्स के लिए भी ये जो वीडियो है बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, रेशम कीट सॉरी रेशम सॉरी रेशम कीट पालन का अध्ययन क्या कहलाता है? रेशम कीट पालन का अध्ययन क्या कहलाता है? तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर है आपका ऑप्शन डी सेरिकल्चर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन है दोस्तों, भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सरल क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन बहुत बार भी ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है। ठीक है, तो भारत की जो सबसे लंबी नदी है दोस्तों वो है आपकी गंगा नदी। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है option B Ganga. Question number eight है, काला सीसा किसे कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर एट के ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर एट का जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन बी ग्रेफाइट। काला सीसा ग्रेफाइट के लिए कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारतीय थल सेना का मुख्यालय कहाँ है? दोस्तों अगर आप आर्मी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी भी एग्जाम में आपके ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर ऑप्शन सी दिल्ली। भारतीय थल सेना का जो मुख्यालय है वो दिल्ली में है। क्वेश्चन नंबर दस की तरफ चलने से पहले आप सभी से आप सभी को मैं एक बार और बता देना चाहता हूं कि भारतीय थल सेना, भारतीय वायुसेना और भारतीय नौसेना यानी कि आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, इन तीनों का ही दोस्तों जो मुख्यालय है, हेडक्वार्टर है, वो दिल्ली में है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर दस है, सबसे कठोर धातु कौन सी है? क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर है आपका ऑप्शन ए प्लेटिनम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले दोस्तों आप सभी को बता दें कि अगर आप इस वीडियो की pdf फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel SHIVA online classes से बिल्कुल फ्री में इस pdf फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, भारत के झंडे की लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात क्या है? भारत के झंडे की लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात क्या है? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही आंसर है ऑप्शन सी तीन अनुपात दो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बारह है, मानव शरीर के किस अंग में रक्त को शुद्ध किया जाता है? मानव शरीर के किस अंग में रक्त को शुद्ध किया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर बारह का दोस्तों सही आंसर है आपका ऑप्शन बी गुर्दा। ठीक है, तो मानव शरीर के किस अंग में रक्त को शुद्ध किया जाता है? गुर्दे में। अगर यहाँ पर दोस्तों आपके ऑप्शंस इंग्लिश में दिए होते जैसे कि हार्ट, किडनी, तो आप क्या लगाते? किडनी। ठीक है, तो किडनी किडनी के लिए ही गुर्दा बोला जाता है। तो मानव शरीर के गुर्दे में रक्त को शुद्ध किया जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम उम्र कितनी होती है? लोकसभा का जो चुनाव होता है जिसके लिए हम एमपी बोलते हैं दोस्तों, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इसकी फुल फॉर्म होती है। तो ये चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम जो उम्र है वो कितनी है? ऑप्शंस आपके इस प्रकार हैं, अट्ठारह वर्ष, पच्चीस वर्ष, तीस वर्ष या फिर पैंतीस वर्ष। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी पच्चीस वर्ष। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है दोस्तों आपका, अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही आंसर है आपका दोस्तों ऑप्शन ए कूटपाद। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, डाफर जनजाति भारत के किस राज्य में पाई जाती है? डाफर जनजाति भारत के किस राज्य में पाई जाती है? तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सही आंसर है आपका ऑप्शन सी गुजरात। ठीक है, तो ये थे दोस्तों फिफ्टीन क्वेश्चन। तो ये वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट करके जरूर बताना। सभी क्वेश्चन दोस्तों आपके आर्मी के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। तो दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कम से कम दोस्तों अपने एक फ्रेंड के साथ में जो कि आर्मी की तैयारी कर रहा है उसके साथ में इस वीडियो को शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों कल की वीडियो में फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तो तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।